300 वाले हेलमेट की देखो, क्या हालत हो गई है, पुरा चखना चूर हो गई है, जिर्फ नॉन गयर गई थी इसके उपर, तो आज हम यह ही करने वाले है, आज हम अलग-अलग चीज़े, अलग-अलग प्राइज रेंज की सीज़े, तेस्ट करने वाले हैं, जैसे यह थी त्यों प्राइज की सीज़े टेस्ट करने वाले हैं, तो चलो! तो यह थीत के अर्वाले हेलमेट miss-ई-थी, तो यह हेलमेट versus नॉर्मल वाले है तो यह आप्ट पाथ सोवाले हेलमेट की एक नॉर्मल बाइप के साथ नो सटीफाइद है अभी सटीफाइड हेलमेट और वह बक्चो दी सटीफाइड इंसान अनिमेशा अभी इसके उपर वह चाड़ाने वाला है बुलेट मेट के अपर अब घाड़ी चर नहीं रही है तो प्रवीं को पहना के लिटा दे तो पैने का एये है अजा थी कोलीड ड़ा है तो टा नहीं तेरे को चला नहीं आया है तो अवहण कोफ यह उसमें वी लगाड़ी चल दे ञाया हूँ PlayStation दो सुन आइज को एक दम पूरा वरोबर पड़ा है सिर्फ यहां से और यहां से च्राइक मतब थोड़ा सा टूतह है थोड़ा सा टूतब और यह वह और काज वाकी एकडम पूरा वरोबर बड़ा है तो हमेशा सेटिपाइड़ वाले हेल्मेट्स लेना मतलब 1000 वाले हेलमेट लेना, अगर नहीं हो दुकान वाले के पास, तो 200 का भी 1000 देखा ना पर 1000 वाले ही लेना वो बरोसा था? तू तो तो रगाते को गाड़ी सिखा ही ने मेले? शाले तू मिला मेरे से 2 साल पहले है, मैं गाड़ी 10 साल से चलाता हूँ भाई मैं कबसे गाड़ी चलाता हूं तो कमाल में पूचा मैंने तो यह है 4800 वाला यूरोपियन और आएसाय सर्टिफाइड हेलमेट अभी इसके उपर हम ट्रक चलाने वाले हैं और देखेंगे कि यह थूटता है कि नहीं कि अच्छा अच्छा जेल लिए इसने आज कम पर दूब दैश्वाला हेलमेट की हालत हुई है यह बड़ ज्यादा डेमिज नहीं हुआ है फिर भी फिर भी बैटर है यह फिर भी कि अच्छा कि नॉर्मल बैट तूट सकती है तो सीजन बॉल से अपके नहीं तूट सकते तो लेट्स ट्राइए अलग-अलग गाट्स पचास वाला सुट्टर वाला सौवाला और देखने वाले हैं कि कौनसा ज्यादा मजबूत है कि अच्छा आपके अख्रोट तूटने के चांसे सकम है पाहन के नहीं देखेंगे यार हमें भी अपने अख्रोट प्यारे हैं यार सबर करो सब बता दो पले पचास वाला ऐसा संधिये यह रिप्रेजन करते आपके अख्रोट और हम यह रख के उऊपर से यह रखेंगे और अगर यह तूटा तो अनिमेश को रियल में हम पहना के वापस सेम चीज करेंगे और सिंपल ठोटेस्ट करने वाले हैं पूरी की पूरी पूरी रखी थी पूरी आधी हो गए तो यह देखने वाले एकदम जबरजास थ्रो के साथ इसका क्या हाल होता है तेड़ा हो गया इसका किये बाfire नहिंए तो यह फिन को किया रहा है तो फॉरी नगगे जाना बहाई जोड़ से मार खातम करता हूं यार में इसको क्याल एधू इथर लगा दिके ईंदर के मौल का हाल के है यह तो आदी पूरी बची है, देड़ पूरी का काम तमाहम है, में को लग रहे है यह सस्ता शांदा टिका हु जबरदस माल है, इसको इंपक्त हो रहे है, पूरा कम्प्लीटली लोग नहीं पा रहे है अंदर की चीज, बट उपर से इसको जो भी लग रहे है तो बॉल बाउं तो अभी पता चलेगा मेरे जिम ट्रेंणर ने में को कितना ताकत दिलवाई है इधर लगा मतलब सौर पर अगर आप लोग है तो आपका हेग ही फूटेगा और वो भी आधा यह देपह। वाला देपह। वाला वर्जस सीजन बॉलिकंळ के ऊपर अंदीटीवाज ऊपर नहीं गया काय में रहागए वह रहे है सीर्फ वही तक द Zoo मेट रहते हैं वही ट्रा करेंगे जो लोकलकर मार्कट में मिल जाता है बाहर से कुछ नहीं हुआ इसको और अंदर से पूरिया टूटी है I don't know क्या हुआ तो अभी हम अलग अलग पानी टेस्ट करने वाले हैं जैसे कि यह है बिसलरी का पानी यह है जहां पे हम सूट कर रहे हैं वहां से नलके का पानी यह है लेक का पानी और यह है गटर का पानी यह है लाइट स्ट्रॉ यह दावा करती है कि जैसे ही आप पी होगे तो आपको पू एक वाला 72 हमारे याँ पे जो पानी आता है और गटर का पानी इन दोनों में से एक है 119 और वो है गटर का तो इसका सोचो कितना होगा 302 हमारे याँ पे 302 आता है पानी सबसे पहले ट्राइ करने वाले हम लाइफ ट्रॉ तो बिजलरी का लाइफ ट्रॉ के बाद आता है 46 302 वाला लाइफ स्ट्रॉ के बाद हुआ है 211 सिदा सिदा सा होगा तो टीडियेस मीटर का मतलब क्या है 20 से नीचे वाला पानी खराब और 300 से उपर वाला पानी खराब ना हो लेक वाला पानी तो लेक वाला पानी लाइफ स्ट्रॉग के बाद हुआ है एक सो और यह तो बैम भाई लाइफ स्ट्रॉग इस में डालने भी नहीं वाला हूं मेरे मुझ में खाफी होगा तो मैं अलग तरीके से मैं इसको ट्राय करने वाला हूं को यह लाइफ स्ट्रॉग के बाद गतर वाला पानी 120 जोरी 119 तो उसमें कुई जादा इत्ना राइन्व बाकी 3 का उसे बहुत काम कीुछाू क्यास तो ऐसी कुछ गोलिया निकली इसके अंदर से और यह हम हरेक में एक-एक डालने वाले हैं तीस मिनिट वेट करना अभी बस तीस मिनिट आरम करना और उसके बाद हम चेक करेंगे और लाइन भी बन गए तो तब तक थार्जिंग और जिंग भी कर देंगे यह भी बढ़ गया है 72 से इसमें कोई डिफरेंस नहीं है पर यह गोलियों ने गटर का पानी चोड़ के बागी सब पानी खरा रहा है हो सकता है इसमें दूसरी प्रापटी इस ब्यों लिखा हुआ है कि 10 लिटर पानी में एक गोली डालनी है तो हमारी वह गलती हो गई हो यह पता नहीं क्या और इसकी स्मेल ऐसी है कि बाज़र नहीं रिविंग मूल में बच्चा मूद देता है एक यह गलती हो सकती है कि यार यह दस लिटर पानी में डालना था और अमगे एक ग्लास पानी में डाला हो तो और दादा प्यूरिफाय करना चाहिए ना भाई अब हमारे पास तीन पुरानी फोन यह और बबल रप है मेरे पास तो बबल रप को हम रप करने वाले हैं फोंद के उपर और देखने वाले कि कि इतने लेयर के बाद नहीं तूटता है अफकॉस उच्छा लेंगे भी तो पहले हम इस पर बीस लेश चड़ाने वाले और उस मैं तो दिया उसने दिया ही नहीं तो आया क्यों बीच में दे तेरा फोन देखी तरे अब हम प्रवीन का फोन फेकने वाले हैं इसके बाद मेरे दो मिला के देरा एक में आता है जो भी यह दो है न तो यह है प्रवीन का पॉफेक्टली चालू फोन इसको 20 लेयर में ओडाने अजय है तो ब hatırilla था पंज पेकने वाले है लौफ्त पॉन यह न चालो है यह रहारी अच्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्द्भी यह थे थियुक्ण पॉन हम इना लेर्सक्टली एर् Lust जीए को ब्यो उना वाले हाई जिस भाद था आपको इसके स्क्रीन इंग्धम चालूलगी बढ़िये 10 केची देखिके कौन लेके किया प्रवीन लेके करे किग प्राइण काम में डालियो कि सालगई सब कि अधियर ही सारी खुदी बोला बला लेकर और खुद के गंज़ी लाधिये इसकी महार किया अब दस लेयर्स में भी इसकी स्क्रीन इकदम चालू लगी बढ़ियेगी अगर ऐसे ही उड़ाया तो अब तच्छा लुए अरे स्क्रीन बहार आ गई है यह तो स्क्रीन बहार आ गई है फिर भी चालू लगा स्क्रीन की महाँ बहन हो गई और मज़े की बाद इसका टच्छपैट खराब था और अभी यह टच्छपैट चालू हो गया इसका भाई तू एक रिपेरिंग शॉप चालू कर जिस में फोन बेक के में रिपेर कर दो भाई लोहे को लोहा कट ते दिख ग्या आज एकजमपल अला 8907 नीचे का पूरा चालू हो गया टच्छपैट हाओ यह फोन एकदम चालू लगा पड़ा है इसको हम पाच लियर्स में र मुझे लगता है हाः मुझे लगता है अलुआ पूँ के इक कम कर सुन ऐसको जोर्से पटक दे है तो पूरा बाहर निकला है जब हमनी जोर से पटका इसको यहां से बाहर यहां से बाहर तो किसी भी फोन को जादा को चुछ हुआ नहीं पाच लेयर वाले फोन को भी कुछ नहीं हुआ यार तो बबल राप काफी काम की जीज़ है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो और अपने सारे दोस्तों भाई बेनो और सब के साथ शेयर करो और मुझे सजेशन दो कि नेक्स वीडियो आप किस पर देखना जाए बाई